Class 10th की exercise 5.1 के सेकंड सम में बोल रहा है write first four term of AP, A and D are given. पहले फोर टर्म्स हमने लिखनी है एपी सीक्वेंस की, जबकि हमें ए और डी जो है वो दे रखा है। पंजाबी वालों को बोल रहा है पहले चार पद यानी अक्षर पता करो, जबकि ਤੁਹਾਨੂੰ ए ਤੇ डी ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ है। तो स्टूडेंट जब हमें ए और डी मालूम चल जाएगा तो हम A one, A two, A three, A four पता कर सकते हैं। क्वेश्चन में भी हमें यही पूछने के लिए बोला गया है कि आप ए वन पता कीजिए। ए वन तो चलो दे ही रखा है, जो ए होता है वो आपका ए वन ही होता है। याद रखना स्टूडेंट, जो आपका ए होता है वो ए वन ही होता है, तो हमें ये मालूम है। उसके बाद हमने पता करना है ए टू, ए वन तो चले हमें मालूम ही है वो है कितना टेन। हमने मालूम करना है ए टू, ए थ्री और हमने फाइंड आउट करना है ए फोर। फोर तक फाइंड आउट करने के लिए बोला गया है, तो हम ये सब कुछ निकाल लेंगे इनसे। तो स्टूडेंट यहाँ पर तो बहुत इजी से आपको पता चल जाएगा, बट इसे हमने 5.3 एक्सरसाइज में बहुत अच्छे से यूज़ करना है। तो स्टूडेंट आपको ध्यान से समझ लेना है कैसे क्या करना है। 5.3 एक्सरसाइज में बहुत बार इसको करना है। अगर स्टूडेंट आपको ए टू पता करना है तो आपके पास दो तरीके हैं। जहाँ तो आप क्या कीजिए कि जो आपके पास ए वन है उसमें डी जोड़ दीजिए, ठीक है, ऐड कर दीजिए। अगर आपको ए थ्री पता करना है तो आप ए टू में डी को ऐड कर दीजिए। अगर आपको ए फोर फाइंड आउट करना है तो आप ए थ्री में डी को ऐड कर सकते हैं, तो आपके पास A four, A three, A two ऐसे पता चल जाएगा। होगी बात क्लियर में? अगर मान लीजिए आपके पास ए थ्री नहीं है, ए थ्री जो है आपके पास नहीं है, तो आप ए फोर को कैसे पता करेंगे, क्वेश्चन मार्क है। ए टू आपके पास अवेलेबल नहीं है तो आप ए थ्री कैसे फाइंड आउट करेंगे, ये भी क्वेश्चन मार्क है। तो दो तरीके हैं, जब आपके पास ये तीन ही चीज़ें अवेलेबल होंगी तो आप इसे ऐसे करके A one, A two, A three, A four पता कर सकते हैं। अगर, अगर आपके पास ये सब चीज़ें नहीं हैं तो आप एक और तरीका है क्या कि अगर आपको ए टू पता करना है तो आपको ए में सिंपल डी जोड़ देना है, ऐड कर देना है। अगर आपको ए टू ए थ्री पता करना है तो आपको ए में टू बार डी को ऐड करना है। ओके, <clears throat> एक कम इससे, ऐसे याद रख लेना। अगर आपको ए फोर पता करना है तो आपको ए में थ्री टाइम डी को ऐड करना है।
होगी बात क्लियर में? ऐसे ही A five A six A seven जहाँ तक बोला जाएगा वहाँ तक आप कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर ये लगाऊंगा क्योंकि आगे हमने इसे ही यूज़ करना है बार बार, तो हमें इसकी हैबिट पड़ जाए, इसलिए मैं ये इस, इसी मेथड को लगाऊंगा। तो अब मुझे ए टू फाइंड आउट करना है, मैं करूँगा ए में एक बार डी को ऐड। अगर ए थ्री फाइंड आउट करना है मैं ए में टू टाइम डी को ऐड करूँगा। अगर ए फोर फाइंड आउट करना है तो ए में थ्री टाइम डी को ऐड करूँगा। तो इसे सॉल्व कर लेते हैं। अब हमारे पास ए क्या है, टेन है, ओके, प्लस डी कितना है, <clears throat> ten है, तो ये कितना बन गया ट्वेंटी। अब ए मेरे पास कितना है, टेन है, और प्लस टू को मल्टीप्लाई डी के साथ मतलब टेन, तो ये बन गया ट्वेंटी, ट्वेंटी हो गया ना। तो टेन प्लस ट्वेंटी कितना हो गया, थर्टी। तो ऐसे ए मेरे पास कितना है, टेन है, plus three multiply D, D कितना टेन है, तो कितना बन रहा है टेन प्लस ये कितना बनना है मेरे पास थर्टी इज इक्वल टू ये कितना बन गया ऐड होकर फोर्टी। तो मेरे पास सीक्वेंस क्या बना, टेन ट्वेंटी थर्टी एंड फोर्टी। तो ऐसे ये चलता जा रहा है। तो मुझे फोर फाइंड आउट करने के लिए बोला था, तो मैंने फोर फाइंड आउट कर ली। ऐसे ही आपको इसका सेकंड सम निकालना है, जैसे फर्स्ट सम निकाला है उसकी स्टेटमेंट क्या दे रखी है, उसकी जो स्टेटमेंट इन्होंने दे रखी है वो यहाँ पर जो ए है वो हमारे पास है माइनस का टू है, ओके, और जो डी है वो हमारे पास ज़ीरो है, डी जो हमारे पास वो कितना है ज़ीरो है। तो सेम काम जो हमने यहाँ पे किया है, ए दे रखा है मतलब वो ए वन ही है, तो कितना दे रखा है माइनस का टू दे रखा है, ठीक है। तो अब ए टू कैसे फाइंड आउट करना है, जैसे ऊपर फाइंड आउट किया मैंने ये वाला फार्मूला, ए थ्री का ये वाला, ए फोर का ये वाला, ठीक है। तो इसे मैं दोबारा ऐसे फिर लिख रहा हूँ, ए टू फाइंड आउट करने के लिए ए में एक बार डी, ए थ्री को फाइंड आउट करने के लिए ए में टू टाइम डी, और ए फोर फाइंड आउट करने के लिए ए में थ्री टाइम डी को ऐड करना है। तो सॉल्व करते हैं। ए टू में ए, ए कितना है माइनस का टू, माइनस का टू प्लस डी कितना है ज़ीरो, तो ये सिंपली आ गया माइनस का टू। अब यहाँ पर ए कितना है माइनस का two plus two multiply zero, तो ये ज़ीरो ही बन गया, तो रिजल्ट क्या है माइनस का टू ही बचा। तो ये ए कितना है माइनस का two plus three multiply D, D कितना ज़ीरो, तो ये ज़ीरो ही हो गया, तो क्या आया माइनस का टू। तो जो मेरा सीक्वेंस है वो क्या चल रहा है minus two minus two minus two minus two up to so on. तो ऐसे सम हमारा सेकंड भी कंप्लीट हो गया। जैसे हमने पहला और सेकंड सम किया है वैसे ही थर्ड सम है। ए वन हमारे पास कितना है फोर है, ए टू निकालना है हमने, तो ए में एक बार डी को ऐड, तो ए कितना है फोर प्लस डी कितना है, माइनस का थ्री, तो ये प्लस माइनस माइनस होगा, तो मतलब फोर माइनस थ्री कितना आ गया, वन आ गया। अब ए थ्री फाइंड आउट करने के लिए क्या करेंगे, ए में टू टाइम डी, तो वैल्यू फिल करें, ए कितना है फोर प्लस उसके बाद टू, डी कितना है माइनस का थ्री, तो कितना बना फोर प्लस ये टू अंदर मल्टीप्लाई होगा तो बन जाएगा माइनस का सिक्स। ओके, तो माइनस का सिक्स हो गया, माइनस का सिक्स तो प्लस माइनस माइनस होगा, तो ये बन गया, ये बना फोर माइनस का सिक्स, तो रिजल्ट कितना आया माइनस का टू, ठीक है, माइनस का टू आ गया। इसी तरह A four, A four, A plus three D, A plus three D, तो कितना बन जाएगा, ए कितना है फोर, फोर प्लस थ्री कितना, थ्री और डी कितना है हमारे पास माइनस का थ्री, तो ये बन जाएगा फोर प्लस, प्लस थ्री को थ्री से मल्टीप्लाई माइनस थ्री से बनेगा माइनस का नाइन, तो ये क्या बन जाएगा फोर माइनस का नाइन, नाइन में से फोर को निकाल दिया तो हमारे पास कितना बचा माइनस का फाइव। तो हमारा सीक्वेंस क्या बना, सीक्वेंस बना फोर वन माइनस टू और माइनस का five up to so on. तो ऐसे सम स्टूडेंट फोर करेंगे। सम नंबर फोर भी इसी तरह ही है जैसे हमने सम नंबर थर्ड किया है। सम नंबर फोर को थोड़ा ध्यान से करना है। ए वन कितना है हमारे पास, माइनस का वन है। ए टू क्या होगा, ए प्लस डी, तो करते हैं ए कितना है माइनस का वन, ठीक है, प्लस डी कितना है वन बाय टू, इसके नीचे कुछ भी नहीं है, वन लगाते हैं। यहाँ पर क्या हो रहा है, एलसीएम हो रहा है। एलसीएम हमने बहुत अच्छे से सीखा है, जो पीछे वाली एक्सरसाइज की है हमने, तो यहाँ पर फिर बताता हूँ। टू को माइनस वन से मल्टीप्लाई, माइनस का टू प्लस वन को वन से मल्टीप्लाई वन बाय जो नीचे है उसे आपस में, तो ये बन जाएगा टू। सॉल्व कीजिए, माइनस टू में ऐड कर रहे हैं वन प्लस माइनस माइनस, तो बचेगा माइनस का वन बाय टू, मतलब ए टू कितना आ गया, माइनस का वन बाय टू आ गया। ओके स्टूडेंट, तो ऐसे ही हमने ए थ्री और ए, ए फोर भी निकाल लेना है, निकाल लेते हैं। A three, A three is equal to A plus two time D, तो वैल्यू फिल करें, ए कितना है माइनस का वन प्लस टू multiply d, d कितना है one by two, one by two, ठीक है। तो सॉल्व कर लेते हैं। ये हमारे पास क्या आ जाएगा, माइनस का वन प्लस टू जो इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, ये बन जाएगा टू बाई टू, इसके नीचे कुछ नहीं है तो वन लगा लेंगे। तो सॉल्व करते हैं, यहाँ पर फिर एलसीएम हो रहा है, टू को माइनस वन से मल्टीप्लाई, बन रहा है माइनस का टू प्लस वन, टू से मल्टीप्लाई टू बाय जो नीचे है वो टू, तो ये क्या बनना है plus minus minus zero by two, तो ज़ीरो बाई टू जो है वो पॉसिबल नहीं है, तो रिजल्ट क्या आ रहा है ज़ीरो। तो ए थ्री की वैल्यू कितनी आ गई ज़ीरो। अब ए फोर भी इसी तरह, ए फोर क्या है, A four A plus three D है ना, तो ए की वैल्यू क्या है माइनस का वन, माइनस का one plus three multiply D, D कितना है वन बाई टू, मतलब यहाँ पर जो थ्री है वो वन से मल्टीप्लाई होगा तो बाई टू, टू जो है वो नीचे चला जाएगा, तो इसके नीचे कुछ नहीं है वन लगा रहा है। एलसीएम टू को माइनस वन से मल्टीप्लाई, ये बन गया माइनस का टू और प्लस और वन जो है वो थ्री से मल्टीप्लाई, ये बन गया थ्री बाई टू, तो ये कितना आ रहा है plus minus minus one by two आ रहा है। तो सीक्वेंस क्या बन रहा है, सीक्वेंस बन रहा है माइनस का वन, फिर माइनस का वन बाई टू, फिर ज़ीरो और उसके बाद वन बाई टू, तो ऐसे ये चलता जा रहा है। ओके स्टूडेंट, सेकंड का लास्ट हम थोड़ा सा ध्यान से करना है, यहाँ पर डेसिमल दे रखे हैं तो स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं। यहाँ पर एक वन कितना है हमारे पास, माइनस का वन पॉइंट ट्वेंटी फाइव, तो यहाँ पर अब ए टू फाइंड आउट करना है, वो कितना आएगा ए प्लस डी, तो ए कितना है ये minus one decimal twenty five, ठीक है, punjabi में से बोलते हैं दशमलव, ओके, और प्लस प्लस और ये डी, डी ये माइनस का है, माइनस का ज़ीरो पॉइंट ट्वेंटी फाइव है, तो इसे सॉल्व कर लेते हैं, प्लस प्लस माइनस माइनस होता है, ये कितना बन गया माइनस का one point twenty five minus zero point five हो गया। तो अब हम क्या करेंगे, माइनस माइनस क्या होता है प्लस होता है, तो हमें मालूम है माइनस माइनस क्या होता है प्लस। अब डेसिमल को प्लस कैसे करना है स्टूडेंट को भी नहीं आता होता, तो यहाँ पर देख लीजिए डेसिमल को कैसे करते हैं। ये जो डेसिमल है इसके नीचे ये डेसिमल लिखना होता है ऐसे, वन पॉइंट ट्वेंटी फाइव, इसके नीचे ये पॉइंट यहाँ पर आ गया, मतलब डेसिमल, डेसिमल यहाँ पर आ गया, ज़ीरो यहाँ पर, ट्वेंटी फाइव यहाँ पर, ठीक है, ऐसे करनी होती है। तो फाइव फाइव हो गया टेन, वन और two two four five, five decimal decimal और ये वन वन, तो रिजल्ट क्या है वन डेसिमल फिफ्टी, क्योंकि माइनस माइनस प्लस तो प्लस तो हो जाते हैं बट रिजल्ट माइनस का आता है, तो ये रिजल्ट हमारे पास कितना आ गया माइनस का वन डेसिमल फिफ्टी। ओके, अब ए थ्री फाइंड आउट करते हैं। A three is equal to A plus two D, तो करते हैं। ए कितना है ये minus one decimal twenty five plus two की पहले मल्टीप्लाई डी, डी कितना है माइनस का ज़ीरो डेसिमल ट्वेंटी फाइव। अब मल्टीप्लाई कैसे करते हैं ये भी आप देख लीजिए। ज़ीरो पॉइंट ट्वेंटी फाइव की मल्टीप्लाई कर रहे हैं टू के साथ, तो ये फाइव टू का टेन, टू टू का फोर और फाइव, ठीक है, ये डेसिमल यहाँ पर और ये ज़ीरो का ज़ीरो यहाँ पर। तो इसको सॉल्व करने के बाद हमारे पास क्या आया, zero decimal fifty. Okay, zero decimal fifty plus का प्लस ये यहाँ पर और ये यहाँ पर माइनस का वन डेसिमल ट्वेंटी फाइव। ये जो रिज़ल्ट है वो हमारा माइनस का है, तो ये मतलब यहाँ पर माइनस आएगा क्योंकि हमने माइनस को गुना किया ना टू के साथ, तो ऐसे हो गया। अब ये प्लस माइनस माइनस होगा तो ये माइनस यहाँ पर और ये क्या बचा ज़ीरो डेसिमल फिफ्टी और ये ऐसे कैसे माइनस वन डेसिमल ट्वेंटी फाइव। तो माइनस माइनस प्लस हो गए। अब इनको भी प्लस ऐसे करना है जैसे मैंने यहाँ पर किया था। जब आप इनको प्लस करोगे तो आपके पास आएगा माइनस का वन पॉइंट सेवेंटी फाइव। तो आपके पास ए थ्री कितना आया, ये ए थ्री आपके पास क्या आया minus one decimal seventy five और ये आपके पास क्या आया था ए टू, ठीक है, ए टू आपके पास ये वाली रकम आई थी। तो अब हमने ए फोर को भी ऐसे ही फाइंड आउट करना है क्योंकि हमें फोर तक फाइंड आउट करना है। So A four is equal to A plus three time D. Fill करें, ए कितना ये माइनस का one decimal twenty five plus three को मल्टीप्लाई डी के साथ, ये minus zero decimal twenty five, इनको मल्टीप्लाई करना है जैसे मैंने यहाँ पर आपको सिखाया है। तो आप जब इसे मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास आएगा माइनस का ज़ीरो पॉइंट सेवेंटी फाइव, क्योंकि थ्री टाइम करना है ना ट्वेंटी फाइव को तो सेवेंटी फाइव आएगा, तो माइनस का आएगा, और ये minus one decimal twenty five तो पड़ा ही है, ठीक है, ये माइनस का आएगा क्योंकि माइनस का किया है ना हमने यहाँ पर। तो अब ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, प्लस आपको कर लेना है। चलो एक बार कर देता हूँ फिर रिमाइंडर हो जाएगा आपको। तो वन डेसिमल ट्वेंटी फाइव में ऐड कर रहे हो ज़ीरो डेसिमल सेवेंटी फाइव, फाइव फाइव का टेन, वन सेवन टू कितने हो गए नाइन, नाइन में एक ऐड टेन, ठीक है, और डेसिमल, और ये वन यहाँ से चला गया था ना ऊपर, कैरी चली गई थी, तो वन वन को ऐड किया टू, तो रिजल्ट आएगा माइनस का, ठीक है, ये बन गया माइनस का टू पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो, तो ये हमारी क्या आई ए फोर आ गई। तो हमारे पास जो सीक्वेंस है वो क्या बना, सीक्वेंस बना ये, तो सबसे पहले लिख लेते हैं माइनस वन डेसिमल ट्वेंटी फाइव, उसके बाद ये माइनस वन डेसिमल फिफ्टी, उसके बाद ए थ्री ये माइनस वन डेसिमल सेवेंटी फाइव और ये माइनस टू डेसिमल ज़ीरो ज़ीरो। तो ऐसे सम हमारा ये कंप्लीट हो गया।